अगर अभी तक आप सभी लोग को ऐसा कोई niche नहीं मिला है या फिर ऐसा कोई topic नहीं मिला है जिस पर आप सभी लोग work करके minimum content और minimum SEO के साथ गूगल के top पे जिसमें rank कर जाओ और वहां से जितना भी traffic आए उस traffic को AdSense के साथ monetize करके या फिर किसी और platform के साथ monetize करके भई सब्कुल भी आपको कहीं भी ज्यादा content डालने की जुरत नहीं है SEO की बात करें तो भाई SEO भी आपको इतना नहीं करना पड़ेगा अगर monetization की बात करें तो आप AdSense के साथ easily monetize कर सकते हो और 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 भी ज्यादा earning करना चाहते हो तो भाई affiliate marketing का भी यूज करके यहां से अच् वीडियो भाई सबसे पहले आपके पास पहुंच सके हैं तो सबसे पहला जो हमारा नीच रहेगा वो रहेगा success story अब गया success story अपने आप में ही एक बहुत बड़ा keyword है इसके अंदर भी इसे बहुत सारे keywords है जिन पर millions में traffic है तो भाई इससे related अगर आप सभी लोग अपना ए या फिर जितनी भी celebrities है उन पर अगर आप सभी लोग उनके success stories से related articles डालते हो अब इन जितने भी stars और singers लोग है इनके अंदर ही एक एक मतलब जितने भी लोग है उन पर एक एक keyword बनता है और उन एक keyword पर बहुत ज़्यादा traffic है जिसको अगर आप सभी लोग cover कर लेते हो तो व बहुत ही बढ़िया keyword है में इनके आप सभी लोग easily success story लिखकर अच्छा कासा पैसा कमा सकते हो लेकिन अब अगर बात करें आपको विल्कुल भी knowledge नहीं success story से related आपको जितना भी knowledge है वो कहां से लाना है तो यूट्यूब पर भर-भर के videos पढ़े हैं ठीक है और उन सारे videos पक तो आप समझ सकते हो यूट्यूब पर इतने views है तो Google पर कितने जिदा views होंगे ठीक है तो आप समझ जाए कि ये एक बहुत ही बढ़िया niche है जिस पर आप work कर सकते हो content भी आपको कही से नहीं लाना है YouTube पर वीडियो देख लो वीडियो देखने के बाद वो जितना भी content है उ मुझे नीचे comment में बता दीजेगा ठीक है अब गया success story ऐसा नहीं कि आप सभी लोग जितने भी singers है या फिर जितने भी star है या फिर जितनी भी celebrities हैं उन पर ही आप सभी लोग success story डालो ऐसे भी बहुत सारे लोग है जिन पर आप सभी लोग success story डाल सकते हो जैसे कि नरेंदर मो में भी बहुत ही जादे तकलीफ होगी तो आप अगर चोटे लेवल से शुरुवात करोगे तभी तो आप एक लेवल पर पहुंच पाऊगे तो यह जैसा कि मैंने आपको पहले बताया जानना चाहते हो चोटे चोटी टोपिक्स तो मिंचे नीचे comment में जरूर बताना अब जो हमारा second niche रहेगा वो रहेगा lifestyle अब आप सभी लोग को पता ही होगा जितने भी बड़े बड़े लोग है senators इनके जितने भी फैंस गुरिंजटे लौटे से सेलीब्रिटे जोह जानना चाहते कि लाइफशटाइब किया है तोiva हिरोस7 इंद के सारी के सारी चीज़े पर एक अलग अलग चोटे-चोटे demost vic queries बनते हैं तो ऐगर ह를 लोग कवर कर लेते हो इससे related भी एक blog create कर लेते हो तो भाई अच्छा कासा traffic अपने site पर ला सकोगे और इस topic पर भी adsense monetization दे देता है यानकी approval दे देता है तो भाई adsense का use करके भी अच्छा कासा आरणिंग कर सकते हो और adsense के अलावा affiliate marketing का भी use करके अच्छा कासा आरणिंग कर सकते हो तो लाइफ इसा नहीं कि आप सभी लोग जो भी celebrity है उनकी ही lifestyle डालो अगर आप सभी लोग चाहो तो जो UK US जितनी भी countries है इनकी भी lifestyle डाल सकते हो जैसे कि इंडिया में भी इससे बहुत तरह लोग हैं कि जानना चाहते हैं कि बहुत अधर countries के लोगों की lifestyle क्या है या फिर भी other countries के जो भी लोग है वो भी search कहीं न कहीं करी देते हैं कि इंडिया के जुतने भी लोग है उनकी lifestyle क्या है basic वो क्या करते हैं कहुंसा brand यूज करते हैं बायोग्राफिय यानि कि जिवन काल आप सभी लोग को पता ही होगा तो हमारे देश में या फिर बहुत सारी इसे भी कंट्रीज जिन में बहुत सारे बड़े-बड़े लोग रह चुके हैं तो बहुत सारे इसे यूजर है जो जानना चाहते हैं उनकी मतलब बायोग्राफिय क करते हैं कि मघ्रिज का इशनका कब हुआ कि मरें कब ठीक है कि एक और टोपिक है यान कि अब बीके जो सेलीब्रीटी हैं उनके भी और यह स सही लोग का नाम है और यह सारा से लिए सभी लोगी पर मिल जाएगा और यूट्यूब पर नहीं भी मिलता है तो भी आप सब्सक्राइब लोगा ले सकते हो बस आपको इसको अपने बे में इंप्लिमेंट करना है इक गलती आप एक गलती मत करते ना इन जितने बीरिलेटेदब आपको पहले के दिया जितना जादा माइंड यूज़ करोगे उतनी ही जादा आप यहाँ पर अर्णिंग कर सकोगे ब्लोगिंग चीज यह सी है ठीक है गाइस तो यह बायोग्राफी भी एक बहुत ही बड़िया कीवर्ड है इन पर भी आपको अलग-अलग कीवर्ड देखने तो यह भी टोपिक आप सभी लोग के लिए बहुत ही जादा हेल्पुल होगा तो अगर इससे रिलेटेट भी आप सभी लोग लोग कॉम्पेडिशन कीवर्ड जानना चाहते हो पुरी लिष्ट लेना चाहते हो तो मुझे नीचे कमेंट में बता दीजेगा इस पर भी मैं वीडियो आप सभी लोग के लिए लिए ठीक है अब गैस जो हमारा फॉर्ट नीच रहेगा वो रहेगा डाइट प्लान अब आप सभी लोग को पता ही होगा कि जितने भी इस्टार्ज लोग है जो सेलिब्रिटेज हैं उनका सब का अलग अलग एक डाइट प्लान होता है त तो इन सभी में मिलियंस में ट्राफिक होता है तो इन टोपिक को अगर आप सभी लोग कवर कर लेते हो तो अच्छा कासा यहां से अर्निंग भी कर पाओगे और ट्राफिक भी बरपूर मात्रा में आएगा और इस टोपिक पर अगर एट्सेंस अप्रोवल की बात करें तो एट्सेंस अप्रोवल पर आप सभी लोग को मिल जाएगा और आप सभी लोग अगर एट्सेंस के अप्रोवल में कोई दिक्कत आ जाती है और ट्राफिक अच्छा कासा आजा है तो अफिलियेट मार्केटिंग भी यूज कर सकते हो या फिर बहुत सारे एड नेटवर्क है जिनका यूज करके अच्छा कासा रेविन्यो जनरेट कर सकते हो तो भई ये भी एक बड़िया टोपिक है इस पर भी आप सभी लोग वर्क कर सकते हो अब अगर डाइट प्लान की बात करें तो इसा नहीं कि आप सभी लोग सिर्फ और सिर्फ इस्टार जो भी लोग है उनक की अलग डाइट प्लान होती है जितने भी हरोईं से उनकी अलग होती है इसके अलावा जितने बीजो bodybuilding वाले men होते हैं उन सभी की अलग-अलग diet plan होते हैं जिसे की जोन से ना हो गया यह जितने भी है इनके सभी की अलग-अलग diet plan है तो इनके जितने भी जो है मतलब fans है वो जानना चाते है तो इस topic को भी आप सभी लोग cover कर सकते हो अब जो हमारा last day निच रहेगा वो रहेगा workout plan अब आप सभी लोग को पता हुए होगा जितने भी celebrities हैं जो भी stars लोग है उन सभी का अलग-अलग workout plan होता है तो इनके जितने भी fans होते हैं वो भाई search करते हैं Google पर की सलमान का workout plan क्या है tiger shop का workout plan का है तो इस पर आप सभी लोग जो है अपना blog create करके अच्छा खासा यहां से revenue generate कर सकते हो अगर आप यहां पर top position में rank कर जाओ और rank करना इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है आप सभी लोग मुझे नीचे comment में बता सकते हो मैं आपको इस पर भी एक dedicated video बना कर बता दूँगा कि आपको rank कैसे करना है अब guys workout plan में बात करें तो जितने भी hero है उनके workout plan पर आप article डाल सकते हो जितने भी heroines है वो भी workout करते है daily तो भई उनके भी workout plan पर आप सभी लोग डाल सकते हो article इसके अलावा जो WWE में जितने भी फाइटिंग में होते है जैसे कि जोन सिना अंडर्टेकर इनके भी workout plan के आप सभी लोग detail डाल सकते हो और यह सारी की सारी detail आप सभी लोग को YouTube पर मिल जाएगी या फिर Google पर भी मिल जाएगी आप सभी लोग detail को लेकर अपने वे में implement करकर गूगल पर डाल सकते हो यानिके अपने ब्लोग पर डाल सकते हो और रैंक करके अच्छा का साथ ट्राफिक ले सकते हो तो यह थे आज के फाइव प्रोफिटेबल नीच तो इस वीडियो में आप सभी लोग को जो भी निशेस बता है उन निशेस में आप सभी लोग को यह प्रोब्लम नहीं आएगी कि बहुत सारे कीवर्स आप सभी लोग को मिल जाएंगे जिस पर आप सभी लोग सही से आर्टिकल डालते हो चोटा मोटा एसीओ कर लेते हो तो इसमें और इसमें मोनिटाइजेशन का भी आप सभी लोग को कोई भी प्रोब्लम नहीं रहेगा गूगल के साथ मोनिटाइज कर सकते हो या फिर अफिलेट मार्केटिंग जोइन करके वहां से भी अच्छा कासा अर्णिंग कर सकते हो तो यह था आज की वीडियो में वीडियो अच्छी लेगी हो तो वीडियो को एक जरूर कर दीजेगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे आप इसे ही वीडियो सबसे पहले आपके आप पहुंच सके तो मैं मिलता हूं गाइस नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सो मजगा है कि अ कि अ कि कि कि